तो कैसे हैं आप सभी लोग? मैं उम्मीद करता हूं जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं सभी लोग बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे, खुश होंगे, सुरक्षित होंगे और सबसे अहम बात अपने अपने घरों में होंगे। And welcome to this video. आज के इस वीडियो में आप लोग जानने वाले हो कि कैसे अगर आप लोग भी अगर छोटा सा लोन अमाउंट का लोन लेना चाहते हो और एज अ वो लोन पाना चाहते हो अपने पास में, तो वो loan kaise le सकते हो। अभी जैसे आपको मैं बता दूं कि personal loan जैसे आपको पता है फिफ्टी थाउजेंड पचास हज़ार रुपये से शुरू होता है और बाकी जो instant loan है वो भी आपको ज़्यादा से ज़्यादा बीस तीस हज़ार का मिलता है। लेकिन कभी कभी होता है कि जो लोगों को है LOAN की ज़रूरत होती है। LOAN का मतलब ये होता है कि आपको अर्जेंटली में कुछ पैसों की छोटे से अमाउंट की ज़रूरत है वो भी आपको एज अ लोन मिल जाए। कि कभी-कभी ऐसा होता है बड़े-बड़े लोन अमाउंट को कंप्लीट करने के लिए छोटे लोन अमाउंट्स की ज़रूरत होती है। तो आप ऐसे लोन को कैसे ले सकते हो जो कि मैं आपको आज की इस वीडियो में समझाने वाला हूँ। आज की इस वीडियो को प्रॉपर देखने के बाद जो है आप लोग ईजिली यहाँ से छोटे से छोटे लोन अमाउंट्स को ईजिली ग्रैब कर सकते हो, जैसे कि दस हज़ार और मिन मैक्सिमम दस हज़ार तक रुपये तक तो आप ले ही सकते हो और इससे ज़्यादा भी ले सकते हो। तो वो कौन से लोन एप्लीकेशन हम लोग करने वाले हैं यही मैं आपको बताऊंगा। लेकिन मैं आपको एक और चीज़ बता दूं कि ये पूरा प्रोसेस जो होने वाला है पूरा का पूरा प्रोसेस ऑनलाइन होने वाला है। आपको इस लोन को लेने के लिए कहीं भी बाहर जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ओवरऑल प्रोसेस आपका घर बैठे होने वाला है। बस करना यह है कि आपको इस वीडियो को पूरा आखिरी तक देखना होगा, क्योंकि अगर आप लोगों ने इस वीडियो के किसी भी इंपॉर्टेंट पार्ट को मिस कर दिया तो आपके लिए बहुत बड़ी मुश्किल खड़ी हो जाएगी कि शायद फिर आप लोग लोन ले ही पाओ। क्योंकि ये बहुत बड़ी जो है एक मुसीबत की तरह कह सकते हो जो अचानक से आती है जब आप लोग वीडियो के किसी भी पार्ट को मिस कर दोगे, क्योंकि जब वीडियोस बनती है तो उसके एक एक पार्ट को डिटेल में समझाया जाता है। तो आप लोग प्लीज़ वीडियो को कहीं भी मिस ना करें। और इस LOAN को लेने के लिए आपको दो डॉक्यूमेंट्स की जरूरत पड़ेगी, जो कि पहला होता है पैन कार्ड, दूसरा होता है आधार कार्ड। अगर आपके पास ये दोनों ही डॉक्यूमेंट्स हैं तो आप लोग ईजिली यहाँ से loan apply कर सकते हो और ईजी अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर भी कर सकते हो। तो अब ज़्यादा बात ना करते हुए हम लोग स्टेप्स एंड apply करने के तरीके की ओर आगे बढ़ते हैं। और मैं बोल देना चाहता हूँ कि अगर आप लोग फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे आए हो, पहली बार इस वीडियो को देख रहे हो, सबसे पहले आपको करना क्या है, इस वीडियो को लाइक करना है। इस वीडियो को लाइक करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप लोग इस वीडियो को लाइक नहीं करोगे तो मुझे नहीं पता चलेगा कि आप लोग हमारी इस वीडियो को देख रहे हो, पसंद कर रहे हो। तो अभी इस वीडियो को लाइक करो। इस वीडियो को लाइक करने के साथ इस वीडियो को शेयर करना है। इस वीडियो को शेयर करना है व्हाट्सअप पे, फेसबुक पे, हर जगह फैला दो जहाँ पे भी आपके दोस्त है। और स्पेशली उन सभी दोस्तों को ये वीडियो ज़रूर शेयर करना जिनको लोन की आए दिन ज़रूरत पड़ती रहती है, क्योंकि आपके इस वीडियो को शेयर कर देने से हो सकता है कि उनकी ज़िंदगी का एक बहुत बड़ा जो मैटर है वो खत्म हो जाए, जो कि है लोन से संबंधित प्रॉब्लम्स। आपको पता है लोन के लिए आज के टाइम पे ज़्यादा से ज़्यादा लोग परेशान ही रहते हैं, क्योंकि उनको बैंक से लोन वगैरह तो मिलता नहीं है, तो परेशान रहते हैं कि कहाँ से पैसों का जुगाड़ करें। तो शायद आप इस वीडियो को शेयर करके आप उनकी एक बहुत बड़ी मदद भी साबित कर सकते हो। और साथ ही करना यह है कि जो सब्सक्राइब बटन है इस पर आपको क्लिक करना है और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। चैनल को सब्सक्राइब करने का सबसे बड़ा और मेन फ़ायदा ये होता है कि यहाँ पे सबसे पहले आपको ये चीज़ पता चल जाएगी कि आपको पता है डेली हम वीडियोस डालते हैं तो आपको रोजाना कुछ ना कुछ नया अपडेट देखने को मिलता रहेगा, जैसे कि आप कैसे लोन ले सकते हो और जितने भी लोन ऐप्स धीरे धीरे बढ़ रहे हैं उन सारे लोन ऐप्स की मदद से आप लोग कैसे ईजिली लोन ले सकते हो, इसमें आपको बहुत ज़्यादा जो है फ़ायदा देखने को मिलता है। दूसरा ये है कि कम्युनिटी के मेंबर बन जाओगे तो आप दूसरों को भी सिखा पाओगे, तो ये चीज़ आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित हो जाती है। इसी के साथ में ये जो यहाँ पे कमेंट बॉक्स है यहाँ पे आपको जाना है और यहाँ पे आपको सबसे पहले आपको अपना पूरा नाम लिखना है, आप लोग किस जगह से वीडियो देख रहे हैं ये लिखना है, और साथ ही आपके लोन लेने का मेन कारण क्या है ये भी मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में लिख के बता देना है। तो ये कुछ छोटी सी छोटी चीज़ें हैं जो कि आप लोगों को करनी होगी। अब हम शुरू करते हैं हमारा मेन apply करने का प्रोसेस।
तो मैं बता दूं, ये है हमारी वीडियो जो कि आप लोग अपने मोबाइल स्क्रीन पर फिलहाल देख रहे हैं। वीडियो के जस्ट नीचे आपको ये टाइटल देखने को मिल रहा होगा जो कि मैंने अंडरलाइन किया है। तो ये जो टाइटल है आपको इजीली इस टाइटल पर क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग इस टाइटल पर क्लिक करोगे आपका डिस्क्रिप्शन बॉक्स खुल जाएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स खुल जाएगा, थोड़ा सा ऊपर बढ़ना है और यहाँ पे मिलेगा आपको वेबसाइट लिंक जो कि मैंने अंडरलाइन किया हुआ है। तो ये जो वेबसाइट लिंक मिल रही है आपको, इस वेबसाइट लिंक पे सबसे पहले आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग इस वेबसाइट लिंक पे क्लिक करोगे, लिंक आपकी जो है ऑटोमेटिक गूगल से कनेक्ट हो जाएगी और जैसे ही गूगल से कनेक्ट हो जाएगी आपके सामने एक वेबसाइट का गूगल सर्च रिजल्ट शो करेगा जो कि आपके सामने दिख रहा है। तो यहाँ जो आपके सामने फर्स्ट पे वेबसाइट आ रही है, यहाँ पे Loanpaao डॉट इन करके जो फर्स्ट वेबसाइट है, ये जो आपको वेबसाइट दिख रही है और जिसको मैंने भी अंडरलाइन किया है, आपको इसी वेबसाइट पे क्लिक करना है। और जैसे ही आप लोग इस वेबसाइट पे क्लिक करोगे सीधा पहुंच जाओगे Loanpaao डॉट इन के ऑफिशियल साइट पे एंड वहां से आपको लोन को कैसे प्रोसेस, कैसे apply करना है और बाकी सारी चीज़ें कैसे करनी है ये आपको पता चलेगा। तो ये आपको काम करना है और ये काम करने के साथ ही आपको जो पहला स्टेप है, स्टेप नंबर वन है, वो आपका फिनिश हो जाता है। अब हम स्टेप नंबर टू की ओर आगे बढ़ते हैं। तो मैं बता दूं, आप लोगों के फ़ोन में कोई ना कोई ब्राउजर जरूर होगा जिसे आप लोग आए दिन यूज़ करते होगे। जैसे फॉर एग्जांपल मेरे फ़ोन में क्रोम ब्राउजर है, गूगल ब्राउजर है, आपके भी फ़ोन में कोई ना कोई ब्राउजर ज़रूर से होता होगा। तो आपको सिंपल करना क्या है कि आपको अपने फ़ोन का ब्राउजर ओपन करना है। जैसे आप लोग अपने फ़ोन का ब्राउजर ओपन करोगे, यहाँ पे गूगल का सर्च इंटरफेस खुल के आ जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे आपके सामने गूगल का सर्च बार आपके सामने भी कुछ ऐसे ही खुल के आ जाता है। जैसे ही गूगल का सर्च इंटरफेस खुल के आ जाएगा, फिर आपको करना क्या है, यहाँ जो आपको दिख रहा है सर्च बॉक्स, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे जाके जो मैं वर्ड सर्च कर रहा हूँ, इस वर्ड को जाके आपको सर्च करना है सिंपल सा। तो यहाँ पे मैंने जाके सर्च कर लिया है Loanpaao डॉट इन और इसको मैंने जैसे लिखा हुआ है आपको पहले तो वैसे ही लिखना है, क्योंकि बहुत सारे लोग जो है इस वर्ड को लिखने में ही मिस्टेक कर देते हैं जो कि बहुत गलत है। आपको मेन जो है मैंने जैसे लिखा है ना, जो भी सारी चीज़ जैसे जैसे मैं फॉलो कर रहा हूँ सेम आपको वैसे ही फॉलो करते हुए चलना है। तो यहाँ जो मैंने लिखा है Loanpaao डॉट इन, आपको भी जाके एग्जैक्ट यही लिखना है, कोई गलती कोई मिस्टेक मत करना, ठीक है। तो आपको मैंने जैसे लिख के दिखाया वैसे आपको लिखना है। लिखने के बाद आपको सर्च कर लेना है और यहाँ पे आपके सामने गूगल का सर्च रिजल्ट शो करेगा। तो जब आपके सामने सर्च रिजल्ट शो करे तो आपको सिंपल करना ये है कि जो फर्स्ट वेबसाइट दिख रही है Loanpaao डॉट इन की, आपको इस वेबसाइट पे क्लिक करना है और इस वेबसाइट पे क्लिक करोगे तो सीधा पहुंच जाओगे Loanpaao डॉट इन के ऑफिशियल वेबसाइट और ऑफिशियल ऑफिशियल ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे एंड वहां से हम लोग जानेंगे कि वो कौन सा लोन एप्लीकेशन है जिसके माध्यम से हम लोग easily maximum ten thousand rupees तक का क्विक और instant loan पा सकते हैं। तो इसके लिए इस वेबसाइट पर करते हैं क्लिक। वेबसाइट पे क्लिक करने के साथ ही थोड़ा सा वेट करते हैं और यहाँ पे जो हमारी वेबसाइट है खुल के आ जाएगी जिसका नाम है Loanpaao डॉट इन, जैसे कि आप लोग अपनी मोबाइल स्क्रीन पर देख सकते हैं। वेबसाइट खुल के आने के साथ ही यहाँ पे आपको लेफ्ट साइड में थ्री बार्स का ऑप्शन मिल रहा है, इस पे आपको क्लिक करना है। इस पे क्लिक करोगे तो काफी सारे लोन के ऑप्शन दिखेंगे, जिसमें से आपको एक app loan का भी सेक्शन दिख रहा होगा, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग इस app loan के लेबल पे क्लिक करोगे आपका app loan का लेबल खुल के आ जाएगा। फिर राइट साइड में यहाँ पे आपको एक सर्च बार दिख रहा है, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको जाके टाइप करना है शाइन, ठीक है। शाइन जाके आपको सिंपल कर देना है सर्च। जैसे आप लोग शाइन डाल के सर्च कर दोगे, एक यहाँ पे आर्टिकल और एक एप्लीकेशन के बारे में दिखाई देगा जो कि ये है शाइन loan app से loan kaise लें। तो ये जो आपको आर्टिकल दिख रहा है और इसके अंदर जो एप्लीकेशन दिख रहा है, आज हम इसी एप्लीकेशन के माध्यम से instant loan apply करने वाले हैं। और आपको ये आर्टिकल दिखे तो सबसे पहले आपको इस आर्टिकल पे कर देना है क्लिक। जैसे ही आप लोग इस आर्टिकल पे क्लिक करोगे आपका ये आर्टिकल ओपन हो जाएगा, जानकारी मिलेगी कि ये शाइन loan app है क्या, लोन कैसे देती है, कितना देती है और सबसे अहम बात शाइन loan app से loan kaise apply करना है। तो पूरी जानकारी यहाँ पे, पूरी जानकारी को आपको अच्छे से पढ़ना है।
पढ़ने के साथ ही नीचे जाना है और यहाँ पे मिलेगा आपको एक apply now का बटन, जो कि आप लोग यहाँ देख सकते हैं। तो ये जो आपको apply now का बटन मिल रहा है, आपको इजीली इस apply now के बटन पे क्लिक करना है और क्लिक करने के साथ ही आप लोग शाइन loan app के मेन होम पेज पे पहुंच जाओगे एंड वहां पे स्टेप बाय स्टेप हम लोग फिर लोन को कैसे apply करेंगे वो जानते हैं। तो इस पर करना है क्लिक। तो जैसे ही आप लोग apply now के बटन पे क्लिक करोगे आप लोग सीधा पहुंच जाओगे शाइन loan app के मेन होम पेज पे। यहाँ पहुंचने के बाद आपको सबसे पहले थोड़ा सा वेट करना है। सारे जो है बैनर्स को स्किप करने के बाद आपको सबसे पहले इस एप्लीकेशन को जो है एग्री करना होगा, क्योंकि परमिशन को रिक्वायर्ड करता है। इसके बाद यहाँ पे आपको एक्सपेक्टेड अमाउंट जो है वो टेन थाउजेंड रुपीज़ दिखा रहा है, जो कि आप स्क्रीन पर देख सकते हो। तो ये आपका टेन थाउजेंड एक्सपेक्टेड अमाउंट है। जब ये अभी आपको पूरा इतना नहीं मिलेगा, ये सबसे पहले आपके पैन कार्ड को चेक करेगा। अगर आपकी पैन कार्ड की एलिजिबिलिटी पूरी इतनी है तो आपको टेन थाउजेंड तक का भी लोन मिल सकता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे जब अपनी डिटेल्स डाल दी थी, रिक्वेस्ट लोन पर क्लिक किया था और पैन कार्ड की डिटेल्स डालने के बाद मेरे को यहाँ पे दिखाया था कि मेरा थ्री थाउजेंड रुपीज़ तक का लोन यहाँ पे apply हो सकता है, because मेरे पैन कार्ड की एलिजिबिलिटी इतनी थी। तो ये QUICK LOAN है, तो इसलिए आपको यहाँ देखने को मिलेगा और साथ ही बता देगा कि आपका डेली इंटरेस्ट रेट कितना लगेगा और कितने दिनों के लिए जो है मैं लोन वापस कर सकता हूँ, और जितना वापस करूँगा उतना मेरे को इंटरेस्ट रेट देना पड़ेगा। इसलिए फिर आपको रिक्वेस्ट लोन के बटन पर क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपको दो जो है स्टेप्स कंप्लीट करके आपको इजीली यहाँ से लोन apply कर लोगे, जो कि सबसे पहले आता है पर्सनल डिटेल्स फिल करनी है। पर्सनल डिटेल में बेसिक इन्फॉर्मेशन, इनका इन्फॉर्मेशन, इमरजेंट कॉन्टैक्ट भरना है। एक एक करके समझो तो एक एक पूरी डिटेल्स आपको अच्छे से भरनी है और ध्यान रखना कि जो डिटेल्स आप लोग भर रहे हो वो पूरे आपके डॉक्यूमेंट से मैच करने चाहिए। तो सारी डिटेल्स भरने के बाद यहाँ पे आपको जो है लास्ट में फिर आप आपको के वाई सी डॉक्यूमेंट जो, जो भी आपके के वाई सी डॉक्यूमेंट्स है, पैन कार्ड की फोटो और आधार कार्ड के आगे पीछे की फोटो और बैंक अकाउंट की डिटेल्स देने के बाद सबमिट के बटन पर क्लिक कर देना है और जितना आपने लोन आपका बताया गया है शाइन loan app से उतना आपका लोन apply हो जाएगा। जैसे ही लोन apply हो जाएगा आपको ज़्यादा वेट नहीं करना है, दस मिनट वेट करना होगा मिनिमम। इस बीच में आपका ई के वाई सी वेरिफिकेशन आएगा और एक से दो घंटे के अंदर आपका लोन आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया जाएगा। तो ये बहुत आसान तरीका है जहां से आप लोग इजीली QUICK LOAN ले सकते हो। बाकी अगर आपको कोई भी चीज़ समझ में दिक्कत परेशानी है तो नीचे कॉमेंट से पूछो, डिस्क्रिप्शन में Instagram के लिंक है वो पूछो, या फिर मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में। Tata, good bye, take care.